Hello my dear students, welcome back to my YouTube channel. So students, आज हम डिस्कस करने वाले हैं क्लास एट इंग्लिश Ncert के बुक honeydew का chapter the ant and the cricket. So students, ये एक बेसिकली एक पोएम है जो एसोप के द्वारा लिखी गई है। ये जैसे कि आपको यहाँ पे नीचे दिख रहा होगा एसोप्स फेबल्स। एसोप एक एंशियंट ग्रीक राइटर थे एक, ठीक है, उन्होंने ये छोटी सी स्टोरी उन्होंने लिखी है। ये एक्चुअली एक ये पोएम है, यानी कविता है जो स्टोरी के स्टोरी का सेंस देती है आपको, ठीक है। इसमें जो मेन कैरेक्टर्स हैं वो कौन है इसमें, ant and cricket. Ant means आपको पता ही है चींटी, ठीक है, और cricket मीन्स जो टिड्डा बोलते हैं जिसको ग्रीन कलर का होता है, टिड्डा या झिंगूर, जो आपने घास के ऊपर देखा होगा जो जंप मारता रहता है, ठीक है। इन दोनों की कहानी है ये। तो ये एक तरह एक एक फैबल है, ये पोएम भी है और एक फैबल भी है। ये फैबल मीन्स एक छोटी स्टोरी, ऐसी स्टोरी जो हमको कोई सीख दे, कोई हमको मॉरल दे, ठीक है। तो इसमें बेसिकली दोनों चीज़ों को इसमें दिखाया गया है, फोर लेग cricket, ठीक है, और टू लेग्ड cricket. अब फोर लेग cricket तो होता है, जैसे जैसे यहाँ पे आपको पिक्चर में दिख रहा होगा फोर लेग cricket कीड़ा कीड़ा जो है, लेकिन टू लेग cricket इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ स्टूडेंट्स, ये एक सिंबल सिंबॉलिकली इसमें किसको कंपेयर किया गया, इसमें ह्यूमन बींग्स को। टू लेग cricket कौन हो गया, इंसान हो गया इसमें, ठीक है। तो इसकी जो थीम है, ठीक है, इसकी जो थीम है पोएम की वो क्या है कि इसमें ये दिखाया गया है, मैं आपको एग्जांपल के थ्रू उसको पहले समझा देता हूँ कि जैसे सपोज़ कोई इंसान जो होता है बहुत ज़्यादा लेज़ी होता है, ठीक है, अगर उसको कुछ काम दिया जाए तो वो काम को क्या करता है, टालता रहता है कि मैं आप इसको आप करूँगा, फिर इसको आप करूँगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल जैसे आपके एग्ज़ाम आने वाले हैं, ठीक है, और आप बोलते हैं कि मैं तैयारी कर लूँगा, मेरे पास काफ़ी टाइम है। सपोज़ मान लो कि आपका नेक्स्ट तीन चार महीने बाद आपके एग्ज़ाम है और आप इसको इसकी प्रिपरेशन कर रहे हो एग्ज़ाम की, लेकिन आप सोचते हो कि अभी काफ़ी टाइम बचा हुआ है, अगर मैं एग्ज़ाम की तैयारी बाद में भी करूँगा तो भी चल जाएगा, ठीक है। तो ऐसे करते करते आप थोड़ा क्या करते हैं, थोड़ा डिले करते रहते हैं और एट लास्ट जब एट द मोमेंट जब एग्ज़ाम आप स्टार्ट होने वाले होते हैं उस टाइम पे आप जब पढ़ना स्टार्ट करते हैं तो एकदम आपका माइंड क्या होता है, एकदम पजल हो जाता है। जैसे एग्ज़ाम से हफ्ते भर पहले आपने पढ़ना स्टार्ट किया, ठीक है, या फिर एग्ज़ाम एग्ज़ाम से एक दिन पहले आपने पढ़ना स्टार्ट किया तो आपका माइंड एकदम क्या हो जाता है, पजल हो जाता है कि मैं इसको अपने सिलेबस को कवर कैसे करूँगा एक दिन में, क्योंकि जो काम आपको पहले कर लेना चाहिए था वो काम आप एट द मोमेंट कर रहे हो एकदम एग्ज़ाम से पहले, कुछ दिन पहले या एग्ज़ाम के एक दिन पहले।
तो और दूसरा ऐसा ऐसा होता है कि इसमें अगर कोई इंसान कंटिन्यूस एफर्ट कर रहा है, जैसे कोई एग्जाम आने वाले हैं उसकी, लेकिन वो कंटिन्यूस एफर्ट करे कि हाँ मुझे तैयारी करनी है, अच्छे से मेरे को नंबर लाने हैं, ठीक है, मुझे अच्छे से नंबर से पास होना है, तो वो कंटिन्यूस प्रैक्टिस करता जाता है, वो एग्जाम की प्रिपरेशन करता जाता है। एट लास्ट मोमेंट जब एग्जाम आते हैं तो उसके बहुत ही अच्छे मार्क्स वो उसमें स्कोर करता है। लेकिन जो फर्स्ट जो फर्स्ट पर्सन था वो सोचता है यार काश मैंने भी इतनी मेहनत की होती, मैंने टाइम वेस्ट नहीं किया होता तो मैं भी इतने अच्छे नंबर स्कोर कर सकता था। तो इसी टाइप की कुछ इसमें थीम आपको नज़र आने वाली है आंट एंड क्रिकेट के बीच में। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए आप स्टार्ट करते हैं अपने इस पोम को। तो स्टूडेंट्स, मैं इस पोम को स्टेंजा वाइज आपके सामने इसको रिसाइट करूँगा, आपको सिंग करूँगा, इसको गाऊँगा और आपको मेरे पीछे पीछे इस पोम को गाना है, ठीक है। सो स्टार्ट करते हैं अपने इस पोम को। फर्स्ट स्टैंजा यहाँ पे देखते हैं। A silly young cricket accustomed to sing through the warm sunny months of gay summer and spring began to complain when he found that at home his cupboard was empty and winter was come. यानी कि यहाँ पे जो एक सिली यंग क्रिकेट है, जैसे आपको फोटो में दिख रहा हो वहाँ पे क्रिकेट जो झिंगुर है यहाँ पे एकदम पागल सा है वो, एकदम एकस्टम्ड है। एकस्टम्ड टू सिंग मीन्स वो उसको आदत हो गई है गाना गाने की, उसको गाना गाना बहुत ज़्यादा पसंद है, ठीक है, वो हैबिचुअल हो गया गाना गाने का। तो जब गर्मियों का टाइम आता है वो गाना गाता है, पूरी गर्मी में गाना गाता है वो, ठीक है, पूरे खुशी से गाना गाता है, एकदम इंजॉय करता है गाने को, ठीक है। और गर्मी में और स्प्रिंग के टाइम पे वो गाना गाता ही रहता है, गाता ही रहता है। लेकिन क्या होता है, begin to complain when he found that at home, जब वो घर पहुंचता है उसके बाद गाना गाने के बाद गर्मियों का टाइम तो चला जाता है, लेकिन उसके बाद क्या आता है, सर्दियों का टाइम आ जाता है फिर, ठीक है। तो जब वो अपने घर जाता है देखता है कि अपने वो कब अपनी कबर्ड खोलता है, his cupboard was empty and winter was come. तो जैसे विंटर आ जाती है वो अपना कबर्ड खोलता है, घर के अंदर जाता है। कबर्ड मीन्स होता है स्टूडेंट्स कि जैसे जैसे किचन में आपने देखा होगा जिस जिसमें हम सामान रखते हैं रैक के अंदर, उस टाइप का। तो उस कबर्ड को जब वो खोलता है तो वो देखता है कि उस कबर्ड के अंदर कुछ भी सामान नहीं है खाने का, बिल्कुल भी, ठीक है। अब हम इसको देखते हैं नेक्स्ट टाइम में देखते हैं यहाँ पे क्या है। Not a crumb to be found on the snow-covered ground, not a flower could he see, not a leaf on a tree. Oh, what will become, says, of, says the cricket, of me. यानी कि जब वो अपना कबर्ड खोलता है घर के अंदर जाकर तो देखता है कि उसके उसके कबर्ड के अंदर कुछ भी क्रम नहीं है। क्रम मीन्स होता है ब्रेड का टुकड़ा या रोटी का टुकड़ा, उसके एस टाइप खाना कुछ भी उसके कबर्ड में नहीं रखा हुआ है। उसने कुछ भी गर्मी में उसने कुछ भी जमा नहीं किया, वो पूरे दिन पूरे टाइम गर्मी में सिर्फ गाना गाता रहा, उसको कुछ भी ध्यान नहीं रहा कि मुझे खाना जमा करना चाहिए, ठीक है।
और on the snow covered ground, यानी बाहर जो देखता है पूरी बर्फ़ जमी होती है पूरे ग्राउंड के ऊपर, ठीक है। Not a flower could he see, वो आसपास कुछ भी फ्लावर वो नहीं देखता है, कोई फूल वगैरह वो नहीं देखता वहाँ पे, ठीक है। Not a leaf on a tree, किसी भी पेड़ के ऊपर वो कोई भी पत्ते वगैरह नहीं देखता वो, ठीक है। बाहर को भी फ्लावर यानी फूल वगैरह भी नहीं होते, पत्ते भी नहीं होते पेड़ पे, तो वो सोचता है now oh what will become of me says the cricket. अब क्रिकेट बोलता है कि अब मेरा क्या होगा, ठीक है, मैंने खाना जमा किया नहीं, अब मैं क्या खाऊंगा, मैं सर्दियाँ कैसे निकालूंगा। अब स्टूडेंट्स नेक्स्ट यहाँ पे देखते हैं। At last by starvation and famine made bold, all dripping with wet and all trembling with cold, away he set off to a miserly ant to see if to keep him alive he would grant. यानी कि जब वो एट लास्ट, जब भुखमरी का टाइम आ जाता है, स्टारवेशन का मतलब होता है यहाँ पे यानी भुखमरी, और फेमाइन का मतलब भी क्या होता है, मीन्स भुखमरी, यानी जब किसी के पास खाना वाना कुछ नहीं होता खाने के लिए तो उसको हम बोलते हैं फैम फेमाइन या स्टारवेशन। तो जो स्टारवेशन और फेमाइन की वजह से वो एकदम वो क्या हो जाता है, एकदम पागल सा हो जाता है, भुखमरी से एकदम वो भूख के कारण वो पागल हो जाता है। All dripping with wet and all trembling with cold, वो ठंड से, ठंड का मौसम तो होता ही है, ठीक है, तो वो पूरे हाथ पैर उसके ठंडे हो जाते हैं एकदम, वो ठंड से कांपना शुरू कर देता है, क्योंकि उसने खाना तो खाया ही नहीं होता, तो उसके अंदर उसको वीकनेस फील होने लगती है। उसके बाद अभी ही set off to a miserly ant, miserly का मतलब होता है कंजूस, ठीक है, तो उसके बाद वो क्या करता है, सेट ऑफ मतलब होता है चला, सेट ऑफ मतलब होता है जाना, तो वो एक माइजरली एंट यानी कंजूस चींटी के पास वो जाता है, to see if to keep him alive he would grant, यानी तो वो ये देखता है कि उसको ज़िंदा रखने के लिए, वो खुद को ज़िंदा रखने के लिए क्या पता चींटी उसको कुछ खाने के लिए उसको दे दे। तो स्टूडेंट्स नेक्स्ट हम यहाँ पे देखते हैं। Him shelter from rain and a mouthful of grain, he wished only to borrow, he, he would repay it tomorrow. ठीक है, यानी कि जब वो चींटी के पास, चींटी के पास जब वो जाता है क्रिकेट, तो वो सोचता है कि हाँ जब उसके पास जाएगा तो वो उसको शेल्टर दे देगी, चींटी जो है उसको क्या कर देगी, अपने घर के अंदर उसको रुकने के लिए जगह दे देगी और उसको माउथफुल ऑफ ग्रेन मीन्स उसको पेट भर उसको खाना भी दे देगी, ठीक है। और he wished only to borrow, he would repay it tomorrow, तो वो खाली विश कर रहा था कि उसको अभी वो उधार दे दे, चींटी उसको कुछ अभी खाने के लिए कुछ उधार दे दे, ताकि वो उस उधारी को, जो उधार वो अभी लेगा उस उधार को वो कल वो वापस उसको रिपे कर सके, यानी कि उसको वापस उधार को वो चुका सके, ठीक है। सो स्टूडेंट्स देखते हैं अपना नेक्स्ट स्टैंजा यहाँ पे।
If not he must die of starvation and sorrow. Says the ant to the cricket, I'm your servant and man, but we ants never borrow, we ants never lend. But tell me, dear cricket, did you lay nothing by when the weather was warm? Quoth the cricket, not I. यानी कि उसके बाद क्या होता है, तो जब क्रिकेट उसके पास जाती है, एंट के पास जाती है, चींटी के पास जाती है, तो वो क्या, उसको क्या बोलता है वो कि अगर उसको खाना नहीं मिला तो वो भूखमरी की वजह से वो मर जाएगा। तो उसके बाद जो आंट होती है उसको क्या बोलती है, says the ant to the cricket, I am your servant and friend. तो आंट बोलती है उसको क्रिकेट को कि हाँ ये सही है कि मैं तुम्हारी क्या हूँ, सर्वेंट हूँ और तुम्हारी फ्रेंड हूँ, तुम्हारे नौकर भी हूँ, तुम्हारे दोस्त भी हूँ। But we ants never borrow, we ants never lend. लेकिन जो हम चींटियाँ हैं वो ना किसी को उधार, ना किसी को उधार देती हैं, ना किसी से उधार लेती हैं। बोरो का मतलब क्या होता है, किसी से उधार लेना, और लैंड का मतलब होता है किसी को उधार देना, ठीक है। But tell me dear cricket, did you lay nothing by. लेकिन फिर उसके बाद जो चींटी हो-, जो चींटी होती है आंट, वो पूछती है क्रिकेट से कि मुझे एक बात बताओ, क्या तुमने कुछ भी खाने के लिए जमा नहीं किया है गर्मियों में? तो, तो उसके बाद क्रिकेट क्या बोलता है, when the weather was warm quoth the cricket not I. तो क्रिकेट क्या बोलता है, नहीं, मैंने गर्मी, इस गर्मी के सीज़न में मैं बस गाना गाता गया और मैं कुछ भी जमा मैंने नहीं किया, ठीक है। कोथ द क्रिकेट, कोथ का मतलब होता है, ये पुराने इंग्लिश का एक वर्ड है कोथ, आर्केइक वर्ड है एक, यानी पुराना वर्ड जो पुराने इंग्लिश में इस्तेमाल होता था। इस कोथ का मतलब होता है यानी सैड, यानी कि कहना, ठीक है। तो क्रिकेट क्या कहता है कि हाँ मैंने उस गर्मी के सीज़न में कुछ भी जमा मैंने नहीं किया। तो स्टूडेंट्स अब देखते हैं next stanza. My heart was so light that I sang day and night, for all nature looked gay. You sang, sir, you say. उसके बाद क्या होता है, तो उसके बाद जो ची-, क्रिकेट होता है वो क्या बोलता है कि गर्मियों के टाइम में मेरा हार्ट क्या था, बहुत लाइट था, मीन्स मैं बहुत ज़्यादा मैं हल्का महसूस कर रहा था, बहुत ज़्यादा एकदम टेंशन फ्री मैं महसूस कर रहा था, मैं एकदम खुश था। और इस वजह से मैं पूरे दिन और पूरे रात में गाना गाता गया, गाता गया, मुझे कुछ भी ध्यान नहीं रहा खाना कि मुझे खाना जमा करना है, क्योंकि मुझे बहुत उस टाइम का जो इन्वायरमेंट था, सीज़न था, वेदर, जो वेदर कंडीशन थी मेरे को बहुत अच्छी लग रही थी और उसकी वजह से मेरा माइंड एकदम कूल था, एकदम एकदम स्टेबल था, एकदम खुश था। तो उस वजह से मैं खाना जमा करना बिल्कुल भूल गया और मैं गाना गाता गया। तो उसके बाद जो आंट होती है वो क्या बोलती है इसको, you sang sir and you say, क्या, क्या बोला तुमने, तुम गाना गा रहे थे पूरी गर्मियों में, हैं। तो उसके बाद आंट क्या बोलती है इसको, Go then says the ant and dance the winter away. Thus ending he hastily lifted the wicket and out of the door turned the poor little cricket. Fox call this a fable, I will warrant it true. Some crickets have four legs and some have two. यानी कि उसके बाद जो आंट होती है वो क्या बोलती है क्रिकेट को उसके बाद लास्ट में, तो ठीक है अच्छी बात है, तुम पूरा अगर तुमने पूरी गर्मी में तुमने गाना गाया है तो आप क्या करो, आप सर्दियों में तुम डांस करो जाके बाहर, ठीक है, जाओ बाहर जाओ डांस करो अब, और सर्दियों भगाओ, डांस करते करते तुम्हारी सर्दियाँ भी निकल जाएंगी। जैसे गर्मी, गर्मी में तुम्हारी, गर्मी में तुमने गाना गाया, गर्मी में तुम्हारी जो गर्मियाँ थी वो तुम्हारी गाना गाते गाते निकल गई, वैसे ही सर्दी में तुम्हारी डांस करते करते निकल जाएगी, ठीक है। तो बाहर जाओ, एंजॉय करो। Thus ending he hastily lifted the wicket. Hastily का मतलब होता है स्टूडेंट्स एकदम फास्टली, एकदम स्पीड से, बहुत तेज़ी से। तो एट लास्ट में जो, जो आंट होती है वो क्या करती है, विकेट को लिफ्ट करती है, यानी कि अपनी पावर दिखाती है और जो क्रिकेट होता है उसको अपने घर से वो दरवाजे से वो बाहर उसको कर देती है, यानी उसको अपने वापस भेज देती है। जो आंट होती है क्रिकेट को वापस भेज देती है, जाओ वापस घर जाओ, ठीक है। तो उसको कुछ भी खाने के लिए नहीं मिलता, ठीक है। वो इस होप से आया था कि जो क्रिकेट इस होप से आया था कि उसको कुछ खाने के लिए मिलेगा, लेकिन जो चींटी होती है, आंट होती है, वो उसको बिना कुछ खाना दिए वगैरह ही उसको वहाँ से घर से वो भगा देती है, ठीक है। Fox call this, fox call this a fable, I will warrant it true. Some crickets have four legs and some have two. यानी कि जो लोग हैं, फॉक्स का मतलब यहाँ पे दिया हुआ, फॉक्स का मतलब होता है यानी लोग, लोग जो लोग हैं वो इसको एक कहानी बताते हैं। जो ये आपने हमें जो हमने अभी देखा ये पढ़ा जो, उसको लोग क्या बोलते हैं, कहानी बोलते हैं, लेकिन मैं इसको एकदम सच मानता हूँ। ऐसा कौन बोल रहा है, जो इस पोएम के जो पोएट हैं एसॉप, वो ऐसा बोल रहे हैं इसमें कि जो लोग क्या बोलते हैं कि एक तरह से ये कहानी है, लेकिन मैं इसको कहानी नहीं मानता, मैं इसको एक सच्चाई मानता हूँ, क्योंकि some crickets have four legs and some have two, यानी कि कुछ क्रिकेट्स जो होते हैं, यानी कुछ क्रिकेट्स मीन्स जैसे यहाँ पे कीड़ों की बात, ये यहाँ पे जो कीड़े हैं उनकी बात यहाँ पे की गई है, जो क्रिकेट हैं झिंगुर उनकी बात की गई है। तो पोएट क्या बोल रहा है कि कुछ क्रिकेट के फोर लेग्स होते हैं, जैसे कि हमें पिक्चर में ऊपर दिख रहा है, यहाँ पे ब्लैक कलर में जो कीड़ा दिख रहा है उनके फोर लेग्स होते हैं, एंड सम हैव टू, और कुछ क्रिकेट्स के दो पैर होते हैं। एक्चुअली में स्टूडेंट्स क्रिकेट के तो फोर ही लेग्स होते हैं, लेकिन जो यहाँ पे दो लेग्स की बात की गई है, दो लेग्स वाले क्रिकेट की जो बात की गई है वो किसकी बात है, वो बात की गई है ह्यूमन बींग्स की, यानी इंसानों की बात की गई है। तो इसमें जो पोएट हैं वो एसॉप जो हैं वो क्या कहना चाह रहे हैं, वो ये कहना चाह रहे हैं कि कि जो ये लेजीनेस वाली जो क्वालिटी होती है वो सिर्फ इस जो पोएम के जो कैरेक्टर है क्रिकेट उसमें ही नहीं होती, ये जो क्वालिटी होती है वो लेजीनेस की वो इंसानों के अंदर भी होती है, ठीक है। ठीक है, कि ज़्यादातर जो इंसान होते हैं वो क्या करते हैं, वो ये चाहते हैं कि वो टाइम लेजीनेस में स्पेंड कर दें, मीन्स वो कुछ काम ना करे और सब कुछ काम उनको करा कुरा मिल जाए, तो वो कुछ भी एफर्ट वो नहीं करना चाहते, ठीक है। सब वो चाहते हैं कि सब कुछ किया काम, मतलब उनको पहले से किया, किया कराया काम उनको मिल जाए, कुछ भी उनको एफर्ट ना करना पड़े। इस तरह से आज के लोग, मतलब जो कुछ लोग हैं वो ऐसा सोचते हैं, ठीक है। तो स्टूडेंट्स, हमें इस पोम से क्या सीख मिलती है? हमें इस पोम से ये सीख मिलती है कि हमें, अ, किसी के भरोसे नहीं रहना चाहिए और हमें खुद अपने एफर्ट से, अपने हार्ड वर्क से अपनी हेल्प करनी चाहिए और अपने आने वाले फ्यूचर के लिए हमें सेविंग्स करके रखनी चाहिए, चाहे वो खाना, खाने की सेविंग्स हो, चाहे वो पैसों की सेविंग्स हो, हमें वो पहले से ही करके हमें वो रखनी चाहिए तभी, ताकि हमें आने वाले टाइम में कोई भी प्रॉब्लम इन फ्यूचर हमें कोई भी प्रॉब्लम ना हो, ठीक है स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स, ये थी आपकी आज की पोएम जो एसोप के द्वारा लिखी गई है। इसमें कुछ वर्ड्स यहाँ पे नीचे दिए गए हैं, इसके मीनिंग यहाँ पे देख लेते हैं। फर्स्ट वर्ड आपका एकस्टम टू सिंग, यानी जैसे मैंने आपको बताया था एकस्टम्ड का मतलब होता है यानी हैबिचुअल, यानी कि use to singing, in the habit of singing, यानी कि जो इसमें क्रिकेट है, इस पो-, पोएम में जो क्रिकेट है झिंगुर, वो उसको किस चीज़ की आदत है, गाना गाने की उसको आदत है, habit of singing. Next word है फेमाइन, यानी स्कार्सिटी ऑफ फूड और हैविंग नथिंग टू ईट, यानी कि फेमाइन उसको बोलते हैं स्टूडेंट्स, यानी कि जब खाने की जब कमी हो जाती है, ठीक है, जब खाने की किल्लत हो जाती है घर के अंदर या ठीक है जहाँ आप जाते हो, जहाँ वहाँ पे जब आपको खाने के लिए नहीं मिलता, ठीक है, आप एकदम भुखमरी की हालत हो जाती है, उसको हम बोलते हैं फेमाइन। नेक्स्ट है वो आपका ले नथिंग बाय, यानी ले नथिंग बाय का मतलब है यहाँ पे सेव नथिंग, यानी कुछ भी बचा कर ना रखना, यानी कि, अ, जैसे हम कुछ सामान लाते हैं तो उसमें से हम एक, एक ही बारी मान लो हम सब कुछ खा जाते हैं, हमने कुछ भी बचा कर नहीं रखते इन फ्यूचर के लिए, ठीक है, इस तरह से यानी कुछ भी बचा कर ना रखना है, ठीक है। जैसे आप कुछ खाने के लिए लाए और आपने पूरा का पूरा अभी का अभी खा लिया, आपने कुछ भी कल के लिए बचा के नहीं रखा, और मान लो कल आपको ज़रूरत पड़ेगी और कल मार्केट मान लो बंद है, तो आप क्या करोगे फिर, ठीक है, इस तरीके से। तो कुछ भी बचा ले नथिंग बाय का मतलब होता है कुछ भी बचा कर ना रखना। लास्ट वर्ड है इसमें कोथ। कोथ एक पुराने इंग्लिश का वर्ड है, ओल्ड इंग्लिश का वर्ड है, आर्केक वर्ड बोलते हैं इसको। इसका मतलब होता है सैड, मतलब कहना, किसी बात को बोलना। सो ओके स्टूडेंट्स, तो ये, ये था आज का टॉपिक आपका। आई होप को ये वीडियो आपको अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी।
सो स्टूडेंट्स, अगर आप इस वीडियो को, आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब बटन के जस्ट बगल में एक बेल आइकन होगा उसको प्रेस कीजिए ताकि आने वाली वीडियोस की कोई भी नोटिफिकेशन हो आपको आपके फ़ोन पर बिल्कुल टाइम पर मिल जाए। और वीडियो में, वीडियो के जस्ट नीचे कमेंट बॉक्स होगा उसमें कमेंट भी ज़रूर करें ताकि मुझको ये पता चल सके कि आपको ये वीडियो कैसे लगी। सो स्टूडेंट्स, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, stay home and stay safe.